हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रीड करेंगे इंग्लिश लिटरेचर में चैप्टर 12, जिसका नेम है Foolish Magician. Once a man named Krishna Swami lived in the city of Pataliputra. एक समय की बात है कि एक कृष्ण स्वामी नाम का इंसान कहाँ पर रहता था? पाटलिपुत्र नामक शहर में रहता था। He and his wife had four sons. उसके उसकी पत्नी कितने बच्चे थे उसके? चार बच्चे थे। However both Krishna Swami and his wife passed away while the children were staying still young. वो कह रहे हैं कि कृष्ण स्वामी और उसकी वाइफ गुजर गए, जबकि उनके बच्चे क्या हैं, बहुत छोटे ही थे। The greedy relatives tricked them out of the property. उनके लालची जो रिश्तेदार थे उन्होंने उनको प्रॉपर्टी के नाम पे उन्हें उनको घर से भगा दिया। And the boys were left penniless, मतलब बगैर पैसे में से कि वो अब वो बचे हैं। Since they were young and did not know how to earn a living, they decided to go to their maternal grandfather's house. जबकि वो बहुत छोटे थे और उनको पता नहीं है पैसे वगैरह कैसे कमाए जाए और क्या आगे करा जाए, तो वो अपने नाना नानी के घर गए। ठीक है, मैटरनल मतलब जो मम्मी रिश्तेदार होते हैं उनको कहते हैं मैटरनल, और ग्रैंडफादर हाउस मतलब नाना। They reach there after a hard journey only to discover that their grandfather was no more. वो वहाँ पहुँचे और उनको पता चला कि उनके ग्रैंडफादर वहाँ नहीं है, वो भी वहाँ बचे नहीं है। However their uncle gave them shelter and the four boys continued with their studies. अभी जो उनको रहने खाने चाहिए थी उनके अंकल वगैरह, मतलब अंकल मीन्स वहाँ के मामा, मामा प्रोवाइड कर रहे थे, और जो चारों बच्चे थे अपनी पढ़ाई के साथ उन्होंने आगे कंटिन्यू करी studies. As the month passed this kind of treatment started to wane. जैसे ही मंथ गुजरते गए, जैसे ही मंथ गुजरते गए तो इस तरह के ट्रीटमेंट लोग क्या लगने लगा, अजीब लगने लगा। ठीक है, मतलब ये इग्नोर से होने लगा। And they were no longer treated well और गिवन इनफ फूड और प्रॉपर क्लोथ्स। अब जैसे कहीं भी हम जाते हैं कुछ समय के लिए हम रहें तो हम लोग के अच्छे से मतलब वो इज्जत करते हैं, और हम ज़्यादा समय तक उनके साथ अगर रहने लगे तो फिर वो हमें इग्नोर करने लगेंगे, फिर वो हमें बात का इतना इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। तो वो ये उनके साथ हो रहा था। पहले उन्हें अच्छा चीज़ मिल रही थी खाने पीने की, अब उन्हें कुछ नहीं मिल रहा, मतलब भरपूर खाना और कपड़े सही से नहीं मिल रहे। The boys did not know what to do. अब उन लोगों को समझ में नहीं आ रहा था अब क्या किया जाए। One day as they sat together thinking about how to end this pathetic situation, एक दिन उन लोगों ने बैठ कर सोचा कि इस ये सिचुएशन के साथ बीत रही थी इतनी खराब सी, अब उसको कैसे ख़त्म किया जाए। The eldest brother said what shall, eldest brother उनका सबसे बड़ा भाई था, उनने बोला what shall we do now, अब हमें क्या करना चाहिए। We can not continue to live like this, हम इस तरीके से नहीं रह सकते। It seems to me that we should master some skills which will help us to earn a lot of money. अब वो कह रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा लग रहा है कि हमें कुछ स्किल मतलब कुछ चीज़ इस तरीके करना चाहिए, कुछ दिमाग ऐसा करना चाहिए कि जिससे हम बहुत ज़्यादा पैसे कमा लें। And be free of our present problems, और हमारी जो प्रेजेंट की प्रॉब्लम्स हैं उससे हम लोग फ्री रहे हो जाएँ।
All the boys liked this idea and started discussing what kind of knowledge they should master. सारे जिनके भाई थे चारों, उसी बारे में सोचने लगे कि हाँ अब क्या किया जाए और प्लान प्लानिंग करने लगे। After some discussion they decided that it would be best if they acquired magic powers. अब सब डिस्कशन करने के बाद उन्होंने क्या क्या कहा कि अगर उनके पास जादुई शक्ति आ जाए तो वो काफ़ी कुछ कर सकते। Which would help to bring steady income, उससे अच्छी, बहुत अच्छी इनकम उनके पास आएगी। With this plan in mind each of the brothers set off in a different direction, north, east, south, west. यही उनके माइंड में प्लान आया और उनके बाद सारे ब्रदर सब अलग अलग डायरेक्शन में चले गए, कोई ईस्ट में, कोई वेस्ट में, कोई नॉर्थ में, कोई साउथ में। To learn different magical skills, क्या ये सब लोग अलग अलग मैजिकल स्किल्स, जादू स्किल्स लर्न कर सकें। They plan to meet again at a particular time and place to see what each of them had learn. और उन्होंने डिसाइड किया कि एक ये सब सीखने के बाद कुछ इस टाइम पे हम लोग मिलेंगे, मतलब इतने समय बाद मिलेंगे और फिर हम लोग फिर डिसाइड डिस्कस करेंगे कि हम लोगों ने क्या सीखा, ठीक है, क्या तुम लोग मतलब सबने क्या क्या सीखा है। एक टाइम और प्लेस पे उन्होंने बताया कि हम यहाँ मिलेंगे। Many months later when the time to meet came closer, all four brothers started out for the appointed place. कुछ महीने बाद, बहुत से महीने बाद, जब उन लोग का टाइम पता लग गया कि हाँ इस टाइम पर हम लोगों ने प्रॉमिस किया था कि हम लोग सब मिलेंगे, सारे ब्रदर वहीं अपने जो प्लेस उन्होंने अपॉइंट की थी वहाँ के लिए निकल गए। They were very happy to see each other again and ask what each of them had been able to learn. वो सब आपस में एक दूसरे देख के बड़े खुश हुए और उन्होंने पूछा कि सब लोगों ने आखिर आखिर क्या सीखा है। ठीक है स्टूडेंट्स, आज हम सिर्फ इधर ही तक पढ़ रहे हैं, इसके आगे हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में। ओके।